जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज अपनी एक क्लास होती है रात्रि में 10 बजे hindi sahitya की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो देखिएगा। यहाँ पर आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, केदारनाथ अग्रवाल किस सप्तक के कवि हैं? केदारनाथ अग्रवाल 108 में आपके लिए यहाँ पर बताना है केदारनाथ अग्रवाल जो हैं किस सप्तक के कवि माने जाते हैं, ये आपको चयन करना है। तार सप्तक, दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक या फिर किसी के नहीं। तो 108 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या है सही आंसर, किसी के नहीं। लवली जी, आस्था जी, शिल्पा जी, कल्पना जी, किसी के नहीं आपका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर 4 आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, त्रिलोचन के सप्तक से संबंधित हैं, बताइए। त्रिलोचन बताना है तार सप्तक से, दूसरा सप्तक से, तीसरा सप्तक से या फिर किसी के नहीं, यानी कि किसी के कभी नहीं है। तो बताइए त्रिलोचन आपके लिए चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, 109वां क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है त्रिलोचन, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर भी जो है किसी के नहीं हो जाएगा सही आंसर, यानी कि इनमें से कोई नहीं आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, तार सप्तक में कितने कवि थे, ये आपसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 110 पूछा गया है। बताइएगा 110 में आपका सही आंसर है 7, 5, 6 या फिर 10। 110 में आपको बताना है क्या होगा सही आंसर। तार सप्तक में पूछा गया है कितने कवि थे, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि 7 कवि थे। कितने कवि थे? 7 कवि थे। विकल्प नंबर ए वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, 7 कवि थे। विकल्प नंबर 1 बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 11 पूछा है मिट्टी की बारात किसकी रचना है, बताइएगा। मिट्टी की बारात एक रचना मानी जाती है नागार्जुन जी की, या फिर त्रिलोचन जी की, या फिर रांगे राघव, या फिर यहाँ पर अज्ञेय। 111 में आप सभी को चयन करना है सही आंसर, और 111 में आप सभी का सही आंसर होगा कि मिट्टी की बारात ये रचना मानी जाती है किनकी, त्रिलोचन की। त्रिलोचन आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी जो है वह आप सभी का <coughs> सही आंसर होगा। क्या सही आंसर? त्रिलोचन आप सभी का सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 112 पूछा गया है, रांगे राघव की कृति अजय खंडहर की विधा क्या है? विधा आपसे पूछा गया है, रांगे राघव की कृति मानी जाती है, कई बार अपन ने पढ़ी है, अजय खंडहर पूछा जाता है, किसकी रचना मानी जाती है? तो ये रांगे राघव की रचना मानी जाती है। किस विधा की रचना मानी जाती है, विधा पूछा गया है, तो विधा में आप सभी का यहाँ पर 12 में सही आंसर होगा विकल्प नंबर 1, यानी कि ये माना जाता है काव्य। <coughs> काव्य आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर 1 यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है तेर-, तेरहवा क्वेश्चन, गुण काय सहतूतों पर बारह खड़ी विधाता नाचे, फटी भीत है छत चूती है आले पर बिस्तुइया नाचे। किस काव्यकृति की पंक्ति है ये आपको चयन करना है, बताइएगा, चयन कीजिएगा। कुसुम घर, अपूर्व, मेला आंचल या फिर युग धारा। तेरह में आप सभी को सही आंसर चयन करना है, लता देवी जी, नामवीर जी और यहाँ पर राजन जी। तो तेरह में आप सभी का सही आंसर होगा घुन खाए सहतूतों पर बारह खड़ी विधाता नाचे, फटी भीत है छत चूती है आले पर विस्तुइया नाचे। ये पंक्तियां किस कृति की मानी जाती हैं? तेरह का सही आंसर होगा डी यानी कि युगधारा। युगधारा आपका विकल्प नंबर जो चार है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, तो नागार्जुन जी की रचना मानी जाती है युगधारा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है चौदहवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कवि शोक गीत यानी कि सोनेट्स के लिए प्रसिद्ध है? बताइएगा। क्वेश्चन नंबर आपका 114 पूछा गया, मुक्तिबोध है, रामविलास शर्मा है, अज्ञेय है, त्रिलोचन है, क्या होगा सही आंसर? 114 में आप सभी को चयन करना है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि निम्न में से कौन सा कवि शोक गीत के लिए प्रसिद्ध है, सोनेट के लिए प्रसिद्ध है। सोनेट के लिए प्रसिद्ध माने जाते हैं त्रिलोचन शास्त्री जी। त्रिलोचन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर डी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, अपन ने कई बार पढ़ा, ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। धरती, धरती भी एक शोक गीत है, सोनेट है, इसके रचयिता कौन माने जाते हैं बताइएगा। शिवमंगल सिंह सुमन है, मुक्ति बोध है, अज्ञेय हैं या फिर त्रिलोचन है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपसे यहाँ पर पूछा गया है और पंद्रह में आप सभी का क्या होगा सही आंसर। धरती एक शोक गीत माना जाता है और किनका माना जाता है ये पूछा गया है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है।
त्रिलोचन होगा सही आंसर। त्रिलोचन आपका यहाँ पर डी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार यहाँ पर जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर सोलह पूछा गया है, सिंदूर तिलकित भाल किसकी कृति है? काव्य कृति के रचयिता आपके लिए बताना है, बताइए, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा बिल्कुल सही। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है सिंदूर तिलकित भाल सोलह में तीन आपका सही आंसर है। नागार्जुन आप सभी का सही आंसर होगा। विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। राह के दीपक किसकी कृति मानी जाती है? राह के दीपक बताइए, राह के दीपक बताना है और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर। चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया कौन सा सत्रहवा क्वेश्चन है, राह के दीपक किसकी कृति मानी जाती है? तो आप सभी का सही आंसर होगा ये कृति मानी जाती है रांगी राघव, जैनेन्द्र, दुष्यंत कुमार पंत। तो 117 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक यानी कि रांगे राघव। रांगे राघव आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर अठारह आपसे पूछा गया है कि निम्न में से किस कवि की मातृभाषा हिंदी नहीं है? वह कवि आपके लिए बताने हैं, रघुपति सहाय हैं या फिर रांगे राघव हैं, दिनकर हैं या निराला हैं। ये चार विकल्प आपके दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह आपसे पूछा गया है, अठारह में आपको चयन करना है किस कवि की मातृभाषा हिंदी नहीं है। <laughs> तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या रहा है सही आंसर? चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर 118 में बी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा, रांगे राघव। क्या होगा सही आंसर? रांगे राघव आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर दो यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है एक सौ उन्नीसवां क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है। कर पाता यदि मुक्त हृदय को मस्तक के शासन से, उत्तर पकड़ता बाह दलित की मंत्री के आसन से। ये पंक्तियां किस काव्य कृति से ली गई हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसिद्ध पंक्तियां आपसे यहाँ पर पूछी गई हैं, आपको बताना है ये किस कृति से ली गई हैं, बताइएगा। कुरुक्षेत्र से, धरती से, अजय खंडर से, अकेला द्वीप से। चयन कीजिएगा सभी लोग।
तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है उन्नीसवां क्वेश्चन, उन्नीस में आपका एक सही आंसर होगा, यानी कि कुरुक्षेत्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। क्या है सही आंसर? कुरुक्षेत्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 120 पूछा गया है, दुख सबको मांझता है किसकी पंक्ति है? दुख सबको मांझता है, ये पंक्ति अज्ञेय की है, मुक्तिबोध, यशपाल या फिर प्रेमचंद। तो 120 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। 120 का सही आंसर है कि दुख सबको मांझता है, 120 का विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है अज्ञेय। दुख सबको मांझता है, अज्ञेय नहीं पता सबको मांझता है कि नहीं, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक सही आंसर होगा, अज्ञेय आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 121 पूछा गया है, मैं पहला तार सप्तक किस नाम से प्रकाशित हुआ था? पहला तार सप्तक के नाम से, तार सप्तक के नाम से, तीसरा सप्तक के नाम से या फिर पहला सप्तक के नाम से? तो ये तो आपका नहीं है। और यहाँ पर तीसरा सप्तक के नाम से तो जो है एक अलग जो है तीसरा सप्तक हुआ था, पहला तार सप्तक के नाम से नहीं, ता ओनली तार सप्तक के नाम से जो है प्रकाशित हुआ था। तो तार सप्तक आपका बी वाला जो विकल्प है वह आपका सही आंसर है। 1943 में जो है प्रकाशित हुआ था, 1943 में, याद रखिएगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, प्रत्येक पत्रिका के संपादक आपसे पूछा गया है, बताइएगा कौन माने जाते हैं प्रत्येक पत्रिका के संपादक? दिनकर है या फिर प्रेमचंद हैं या फिर रामचंद्र शुक्ल हैं, अज्ञेय हैं। क्वेश्चन नंबर 122 में आप सभी को सही आंसर चयन करना है। प्रत्येक पत्रिका के संपादक कौन माने जाते हैं, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, क्या होगा सही आंसर? संजय जी, अनिल जी और आप सभी लोग बता रहे हैं कि 122 में आपका जो विकल्प नंबर चार है वह आपका सही आंसर है, अज्ञेय यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? अज्ञेय आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर डी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है 123वां क्वेश्चन है, तार सप्तक के कवियों को राहों का अन्वेषी किसने कहा है? तार सप्तक के कवियों को याद रखना है, यही पूछा जाता है कि राहों के अन्वेषी किनको कहा जाता है, तो तार सप्तक के कवियों को किसने कहा है ये आपसे पूछा गया है। मुक्तिबोध ने, रांगी राघव ने, अज्ञेय ने या फिर कहा है दिनकर जी ने। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है तार सप्तक के कवियों को राहों का अन्वेषी कहा है अज्ञेय जी ने। 123 में आपका तीन वाला विकल्प यहाँ पर सी वाला विकल्प जो है वह सही आंसर आपका यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर 124 आपसे पूछा गया है, आज मैं अकेला हूं अकेला रही, रहा नहीं जाता, आज मैं अकेला हूं अकेला रहा नहीं जाता, जीवन मिला है यह रतन मिला है यह फूलों में मिला है या धूलों में, धूल में मिला है यह, किसकी पंक्तियां मानी जाती हैं? क्वेश्चन नंबर 124 में बताना है। गिरजा कुमार माथुर, अज्ञेय, शमशेर बहादुर सिंह या त्रिलोचन। तो महत्वपूर्ण है, आज मैं अकेला हूं, अकेले रहा नहीं जाता, जीवन मिला है यह, रतन मिला है यह, फूल में मिला है या धूल में मिला है यह। तो पंक्तियां मानी जाती है 124 में विकल्प नंबर 4 आपका सही आंसर होगा, यानी कि ये त्रिलोचन की पंक्तियां मानी जाती हैं। विकल्प नंबर डी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, मैंने उसको जब जब देखा लोहा देखा, लोहे जैसे तपते देखा, गलते देखा, ढलते देखा, मैंने उसको गोली जैसे चलते देखा। ये किसकी पंक्तियां मानी जाती हैं? बहुत ही प्रसिद्ध महत्वपूर्ण पंक्तियां यहाँ पर पूछी गई हैं 125वां क्वेश्चन में, बताइए। हाँ राजन जी, तो क्वेश्चन नंबर आपसे 125 है, मैंने उसको जब जब देखा लोहा देखा, लोहा जैसे तपते देखा, गलते देखा, ढलते देखा, मैंने उसको गोली जैसे चलते देखा। ये पंक्तियां मानी जाती है 125 में विकल्प नंबर 1 यानी कि केदारनाथ अग्रवाल, जिनकी पंक्तियां बहुत ही प्रसिद्ध पंक्तियां याद रखिएगा। केदारनाथ अग्रवाल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। पंत के साथ रूपाभ पत्रिका का संपादन करने वाले थे, कौन थे? नरेश मेहता, मुक्तिबोध, दिनकर या फिर राम नरेंद्र शर्मा। क्वेश्चन नंबर 126 में आपसे पूछा गया है, 126 का आप सभी का सही आंसर चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? तो श्वेता जी पंत के साथ रूपाभ पत्रिका का संपादन करने वाले थे, 126 में आपका सही आंसर होगा, आपका विकल्प नंबर डी सही आंसर है, नरेंद्र शर्मा। नरेंद्र शर्मा आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर 4 जिन्होंने भी चयन किया है तो उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर 4 जिन्होंने भी चयन किया उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर <coughs> आपसे यहाँ पर पूछा गया है 27वां क्वेश्चन है, किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है? कवियों का कवि, ये तो क्वेश्चन महत्वपूर्ण पूछ लिया गया है। धर्मवीर भारती को, शमशेर बहादुर सिंह को, रघुवीर सहाय को, चौथा विकल्प भी बता दें सर्वेश्वर दयाल सक्सेना को, तो इनको भी नहीं कहा जाता है, इनको भी नहीं कहा जाता है, धर्मवीर भारती को भी नहीं कहा जाता है, तो शमशेर बहादुर सिंह को कहा जाता है कवियों का कवि। 27 का विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर लगा दीजिएगा, विकल्प नंबर 2। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, यह दीप अकेला किसकी कविता मानी जाती है? कविता है यह दीप अकेला, बताइएगा। मुक्तिबोध की कविता है, जगदीश चंद्र माथुर की कविता है, अज्ञेय की कविता है, दिनकर की कविता है। 128 में आप सभी के लिए चयन करना है, तो आप सभी का क्या होगा सही आंसर?
तो क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 28 पूछा गया है, है दीप अकेला किसकी काव्य कृति मानी जाती है, सॉरी कविता मानी जाती है। तो 28 में आप सभी का विकल्प नंबर 3 सही आंसर होगा, यानी कि अज्ञेय, अज्ञेय आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर सी जिन्होंने भी चयन किया है। यहाँ पर अब पूछा गया है कविताओं और कृतियों के रचनाकारों का नाम बताना है। जैसे यहाँ पर एक कृति दी गई है अमन का राग, इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? अमन का राग भगवती चरण वर्मा है, नागार्जुन है, शमशेर बहादुर सिंह है या दुष्यंत कुमार है। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस है, एक सौ उनतीस में आपके लिए इन तीनों विकल्पों में से ही बता देना है क्या होगा सही आंसर, ये तीन विकल्प में से बताइए। अमन का राग अपन ने पढ़ी होगी, ये रचना पढ़ी है, कई बार पढ़ी है, किन की मानी जाती है? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है एक सौ उनतीस और एक सौ उनतीस में आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी, यानी कि शमशेर बहादुर सिंह। शमशेर बहादुर सिंह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर सी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है क्या तीसवा क्वेश्चन है कि सलोना जिसमें आओना, ये आपको बताना है, इसके कौन हो जाएंगे? भगवती चरण वर्मा है या फिर शमशेर बहादुर सिंह, दिनकर या फिर यहाँ पर अंचल। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 130 पूछा गया है, 130 में आपके लिए चयन करना है कि सलोना जिस्म आओना ये बताना है। तो 130 का सही आंसर है कि ये कृति मानी जाती है किनकी? विकल्प नंबर 2 आप सभी का सही आंसर है शमशेर बहादुर सिंह। यहाँ पर भी आपका विकल्प नंबर बी जो है वह सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया समय देवता, समय देवता बताना है किन की मानी जाते हैं? नरेश मेहता की कृति है या फिर नरेंद्र शर्मा, भगवती चरण वर्मा या फिर माखनलाल चतुर्वेदी। समय देवता की पूछा गया है कौन माने जाते हैं, तो अपन ने कई बार पढ़ा है, क्या पढ़ा है कि समय देवता को माखन खिलाना है, समय देवता को माखन खिलाना है, तो माखन से क्या हो जाएगा? माखन लाल चतुर्वेदी आपका यहाँ पर सही आंसर, जिन्हें एक भारतीय आत्मा के नाम से जाना जाता है। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी वाला विकल्प जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है पृथ्वी कल्प बताना है, ये किन की रचना मानी जाती है? पृथ्वी कल्प बताइए, पृथ्वी कल्प बताना है, चयन कीजिएगा सभी लोग, महावीर प्रसाद द्विवेदी, यशपाल मुक्तिबोध या फिर गिरजा कुमार माथुर। एक सौ बत्तीसवां क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, 132 में आप सभी का सही आंसर होगा गिरजा कुमार माथुर आपका विकल्प नंबर जो डी है। पृथ्वी कल्प के रचयिता कौन माने जाते हैं? गिरजा कुमार माथुर जी माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सतपुड़ा के जंगल, सतपुड़ा के जंगल आपके लिए बताने ही रचना किन की मानी जाती है? अज्ञेय की रचना है, भवानी प्रसाद मिश्र, पंत या फिर मुक्तिबोध। 133 का सही आंसर आपके लिए सही आंसर बताना है, बताइए। तो बिल्कुल सही, यहाँ पर एक क्वेश्चन अपना गलत हो गया है, सुधार लेते हैं। पहले सतपुड़ा का जंगल, सतपुड़ा के जंगल के कौन हो जाएंगे? तो सतपुड़ा के जंगल के हो जाएंगे भवानी प्रसाद मिश्र। तो सतपुड़ा का जंगल भवानी प्रसाद मिश्र, यहाँ पर ये सुधार लें आप। 131 में समय देवता जो है नरेश मेहता की रचना मानी जाती है। समय देवता नरेश मेहता की रचना मानी जाती है, बिल्कुल सही सुधार लिया, यहाँ पर गलत हो गया था अपना ये। तो 31 में सभी लोग सुधार लें, नरेश मेहता की रचना है समय देवता, वो अलग है, एक माखनलाल चतुर्वेदी जी की वो अलग रचना मानी जाती है। साहित्य देवता, ये समय देवता मानी जाती है किनकी? <coughs> नरेश मेहता जी की। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 134 क्या पूछा गया है? चांद का मुँह टेढ़ा है, ये आपको बताना है। चांद का मुँह टेढ़ा है सर्वेश्वर या फिर शमशीर या फिर नरेश मेहता या फिर मुक्तिबोध। 134 में आप सभी को सही आंसर चयन करना है। क्या होगा सही आंसर? साहित्य देवता मानी जाती है माखनलाल चतुर्वेदी की। उसी में जो है कंफ्यूज हो गए थे समय देवता और साहित्य देवता में। तो समय देवता जो है नरेश मेहता की मानी जाती है और जो साहित्य देवता है वह माखनलाल चतुर्वेदी की। चांद का मुँह टेढ़ा एक इनकी रचना मानी जाती है। तो 34 में आपका डी सही आंसर होगा कि चांद का मुँह टेढ़ा है उसको मुक्ति मिल गई, मुक्ति से मुक्तिबोध आपका सही आंसर है, डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। किस कवि की कविताओं को स्वाधीन भारत का स्थापित दस्तावेज कहा जाता है? बताइएगा। शाही, दुष्यंत कुमार, मुक्तिबोध या फिर त्रिलोचन। क्वेश्चन नंबर 135 में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, किस कवि की कविताओं को स्वाधीन भारत का स्थापित दस्तावेज कहा जाता है? 135वां क्वेश्चन है और 100 विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो 135 में सही आंसर है 3, वह बिल्कुल सही। सी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। मुक्तिबोध आप सभी का यहाँ पर सी वाला विकल्प जो है सही आंसर होगा। मुक्तिबोध जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर। मुक्तिबोध जी का निधन आपके लिए बताने कब हुआ था इनका निधन? 1964 में, 1970 में, 1997 में, 1985 में। क्वेश्चन नंबर 36 में आपके लिए सही आंसर बताना है राजीव जी, क्या होगा सही आंसर? <laughs> क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, चार विकल्प आपके दिए गए हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है मुक्तिबोध की मृत्यु यानी कि इनका निधन कब हुआ? तो आप सभी का 136 में सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा उन्नीस सौ चौसठ। उन्नीस सौ चौसठ आपका यहाँ पर विकल्प नंबर ए वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, राष्ट्रगीत में भला कौन वह भारत भाग्य विधाता है, फटा सुतन्ना पहने जिसका गुण हर चरना गाता है, ये किसकी पंक्तियां मानी जाती हैं? ये पंक्तियां आपको एक सौ सैंतीस में चयन करना है, बताइएगा अज्ञेय की पंक्तियां हैं, रघुवीर सहाय, दिनकर या फिर मुक्तिबोध। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो दो है वह आप सभी का सही आंसर है, रघुवीर सहाय। रघुवीर सहाय की ये पंक्तियां मानी जाती हैं, विकल्प नंबर बी वाला आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया एक सौ अड़तीसवां क्वेश्चन है कि रामदास की हत्या किसकी कविता मानी जाती है? रामदास की हत्या ये कविता है शमशेर, रघुवीर सहाय या अज्ञेय या फिर धूमिल, किन की मानी जाती है ये कविता? एक सौ अड़तीस में आपके लिए चयन करना है और एक सौ अड़तीस में आप सभी का सही आंसर होगा कि रामदास की हत्या ये कविता मानी जाती है किनकी? विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा, यानी कि रघुवीर सहाय यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस आपसे पूछा है, संसद से सड़क तक किसका काव्य संकलन माना जाता है? एक सौ उनतालीस में आपको चयन करना है, धूमिल का है या फिर दिनकर का, पंत या फिर निराला। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस में आपको चयन करना है, संसद से सड़क तक किसका काव्य संकलन माना जाता है? और आप सभी का यहाँ पर जो सही आंसर है, अपन ने याद किया था कि संसद से सड़क तक धूल ही धूल है, संसद से सड़क तक धूल ही धूल, तो धूमिल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वानो नदी ये इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? क्वानो नदी के रचनाकार बताना है, बताइएगा। शमशेर हैं, अज्ञेय हैं, मुक्तिबोध हैं, सर्वेश्वर हैं। तो अपन ने इसको कैसे याद किया था? तो क्वेश्चन नंबर 140 में आपको चयन करना है, क्वानो नदी के रचयिता कौन माने जाते हैं। तो अपन ने इसको याद किया था कि क्वानो नदी का क्या करना है, सर्वे करना है। सर्वे, सर्वे से सर्वेश्वर आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर डी यहाँ पर जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, सुदामा पांडे का प्रजातंत्र कविता के रचयिता कौन माने जाते हैं? एक सौ इकतालीस में आपको चयन करना है, अज्ञेय हैं, धूमिल हैं, जैनेन्द्र हैं, राजेंद्र यादव हैं, बताइए।
कम लोग जुड़ रहे हैं क्लास में, क्या बात है, सभी लोग नहीं आ पा रहे हैं क्लास में, क्यों नहीं जुड़ पा रहे सभी लोग बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 141 यहाँ पर पूछा गया है, सुदामा पांडे का प्रजातंत्र कविता के रचयिता कौन माने जाते हैं? तो वह माने जाते हैं कौन? 141 का दो सही आंसर है धूमिल आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा, धूमिल आपका सही आंसर होगा। रूपांबरा बताना है, रूपांबरा काव्य संकलन के संपादक कौन माने जाते हैं? 142 में बताइएगा, गे हैं, केदारनाथ सिंह हैं, दिनकर हैं, रेणु जी हैं। 142 का आप सभी का क्या होगा सही आंसर? रूपांबरा बताना है और लता देवी जी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? तो आप सभी का 142 में विकल्प नंबर रूपांबरा बताइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है, अज्ञेय की रचना मानी जाती है रूपांबरा। विकल्प नंबर ए जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा अंश जी, दीपमाला जी, कि कौन सा कवि फैंटेसी के लिए प्रसिद्ध है? फैंटेसी के लिए प्रसिद्ध मुक्तिबोध, जैनेन्द्र, अज्ञेय या फिर अस्क। 143 में आपको चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, फैंटेसी के लिए प्रसिद्ध कवि माने जाते हैं कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का सही आंसर होगा मुक्तिबोध। आपका विकल्प नंबर ए वाला जो है मुक्तिबोध, वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने यहाँ पर चयन किया है मुक्तिबोध। अब निम्नलिखित काव्यों की रचयिताओं के नाम बताना है, यानी कि आपके लिए बताना है गीत फरोश ये किसकी रचना मानी जाती है, गीत फरोश के रचनाकार बताना है। गिरजा कुमार माथुर हैं, भवानी प्रसाद मिश्र हैं, रेणु जी हैं या फिर कीर्ति चौधरी हैं। 144 में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर कि गीत फरोश ये काव्य माना जाता है किनका? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, हाँ विकल्प नंबर आपका यहाँ पर 144 में बी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर होगा भवानी प्रसाद मिश्र। गीत परोस यानी कि गीत परोस किनके? भवानी के। तो भवानी से भवानी प्रसाद मिश्र और गीत परोस से गीत फरोस आपका सही आंसर होगा। अंधेरे में बताना है ये किसकी रचना मानी जाती है? अंधेरे में मुक्तिबोध की रचना है, कुंवर नारायण की रचना है, नागार्जुन की रचना है, रामविलास शर्मा की रचना है। तो अपन ने 145 में अंधेरे में इस रचना को याद किया था कि अंधेरे से मुक्ति मिल गई, अंधेरे से मुक्ति मिल गई, तो मुक्ति से मुक्तिबोध आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर एक यहाँ पर जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर ए वाला सही आंसर है। इत्तलम किसकी रचना मानी जाती है? 146 में आप सभी को चयन करना है, क्या होगा सही आंसर 146 में बताइए। इत्तलम बताना है किसकी रचना मानी जाती है। चार विकल्प आपके दिए गए हैं, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है 146 का विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? इत्तलम रचना बताना है किनकी मानी जाती है। सभी लोग डी बता रहे हैं कि अज्ञेय की रचना मानी जाती है, तो विकल्प नंबर चार आपका यहाँ पर 146 में सही आंसर होगा। डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नाश और निर्माण ये रचना किनकी मानी जाती है? सर्वेश्वर, शमशीर, बहादुर सिंह, कुंवर नारायण या फिर गिरजा कुमार माथुर। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कि नाश और निर्माण बताना ही रचना किनकी मानी जाती है, नाश और निर्माण। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कि नाश और निर्माण ये मानी जाती है किनकी, ये मानी जाती है गिरजा कुमार माथुर। गिरजा कुमार माथुर आपका विकल्प नंबर चार जो है वह यहाँ पर सही आंसर है। डी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर बताया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, कनुप्रिया की रचनाकार कौन मानी जा कौन माने जाते हैं, बताइए। कनुप्रिया रामविलास शर्मा है, धर्मवीर भारती है, शकुंतला माथुर हैं या फिर नरेंद्र शर्मा है। अड़तालीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। अड़तालीस में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। कनुप्रिया किसकी रचना मानी जाती है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है धर्मवीर भारती। धर्मवीर भारती आपका यहाँ पर विकल्प नंबर दो यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। विकल्प नंबर बी वाला जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। सात गीत वर्ष ये आपके लिए बताना है, धर्मवीर भारती, दिनकर, नागार्जुन या केदारनाथ सिंह। एक सौ उनचास में बताइए सात गीत वर्ष किन की रचना मानी जाती है? सुनैना जी, रुचि जी, सभी लोगों के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं, सभी लोग आंसर बताते जा रहे हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। सात गीत वर्ष के रचनाकार माने जाते हैं कौन? एक सौ उनचास का ये सही आंसर है धर्मवीर भारती। धर्मवीर भारती आपका सही आंसर होगा। धर्म के सात वर्ष जो है गीत गाए, धर्म के सात वर्ष गीत गाए तो धर्म से धर्मवीर भारती और सात गीत वर्ष इनकी रचना मानी जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 150 आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि विष्णु प्रिया बताना है, विष्णु प्रिया के रचनाकार कौन माने जाते हैं? मैथिली शरण गुप्त हैं या फिर प्रेमचंद हैं, अज्ञेय हैं, निराला है। चयन कीजिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और 150 में आपके लिए सही आंसर चयन करना है। क्या होगा सही आंसर? 150 में आपके लिए सही आंसर चयन करना है। विष्णु प्रिया बताना है किसकी रचना मानी जाती है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा 150 में विकल्प नंबर एक यानी कि मैथिली शरण गुप्त की रचना मानी जाती है। क्या है सही आंसर? मैथिली शरण गुप्त आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर निबंध प्रबंध काव्यों के रचयिताओं के नाम बताना है। ये प्रबंध काव्य है, याद रखिएगा। जय जय भारत, जय भारत एक प्रबंध काव्य माना जाता है। हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, वृंदावन लाल वर्मा, अज्ञेय या फिर मैथिली शरण गुप्त।
बताइए। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। एक सौ इक्यावन में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। तो सभी लोग बता रहे हैं कि एक सौ इक्यावन में डी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि मैथिली शरण गुप्त। गुप्त जी का ये प्रबंध काव्य माना जाता है जय भारत, तो बिल्कुल सही विकल्प नंबर डी आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, विक्रमादित्य बताना है, विक्रमादित्य किन की रचना मानी जाती है, किन का प्रबंध काव्य माना जाता है? तो क्या होगा सही आंसर? गुरु भक्त सह, दिनकर प्रसाद या फिर पंत। एक सौ बावन में आपके लिए चयन करना है। लाइक अवश्य कर लिया करें सभी लोग, बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, लाइक अवश्य कर लें सभी लोग। एक सौ बावनवा क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है एक सौ बावन में कि विकल्प नंबर जो एक है वह सही आंसर गुरु भक्त सिंह की रचना मानी जाती है, प्रबंध काव्य माना जाता है कौन सा? विक्रमादित्य। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा है रश्मि रथी, रश्मि रथी के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइए। एक सौ तिरपनवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, एक सौ तिरपन में आपको चयन करना है रश्मि रथी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? निराला हैं, दिनकर हैं या फिर प्रेमचंद्र हैं, अज्ञेय हैं। बहुत बढ़िया, बिल्कुल अनिल जी, संजू जी, दिनकर की रचना मानी जाती है कौन सी? रश्मि रथी। रश्मि रथी किनकी रचना मानी जाती है? दिनकर की रचना मानी जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा रोज सिंह जी, अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है उर्वशी बताना है, उर्वशी ये किन की रचना मानी जाती है? क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन आपसे पूछा गया है, शमशेर बहादुर, दिनकर प्रसाद या फिर पंत। एक सौ चौवन में आप सभी का सही आंसर होगा कि उर्वशी जो है प्रबंध काव्य किन की रचना मानी जाती है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर दो जन की ये रचना मानी जाती है उर्वशी। यहाँ पर दिनकर आपका सही आंसर होगा। दिनकर जिन्होंने भी बी वाला विकल्प यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पचपन पूछा गया, लोकायतन बताना है, लोकायतन ये रचना किनकी मानी जाती है? प्रसाद, निराला, पंत या नरेश मेहता। बताइए। पचपन में चयन करना है और आप सभी का यहाँ पर पचपन में सही आंसर आ रहा है कि लोकायतन तो रचना मानी जाती है किनकी, किनकी रचना मानी जाती है? सुमित्रा नंदन पंत। किनकी रचना मानी जाती है? सुमित्रा नंदन पंत का, पंत की रचना मानी जाती है। यहाँ पर ऋतंभरा बताना ही किनकी रचना मानी जाती है बताइए। मोहनलाल महतो वियोगी, अज्ञेय, केदारनाथ मिश्र या फिर नरेंद्र शर्मा। क्वेश्चन नंबर एक सौ छप्पन में सही आंसर चयन कीजिएगा, बताइए।
तो क्वेश्चन नंबर एक सौ छप्पन में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? सी आपका सही आंसर होगा, केदारनाथ मिश्र आपका सही आंसर होगा। क्या है सही आंसर? सी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर है, केदारनाथ मिश्र होगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, कनुप्रिया बताना है क्या होगा सही आंसर। कनुप्रिया मानी जाती है रचना कुंवर नारायण की या धर्मवीर भारती जी की, डॉक्टर विनय या निराला जी की, किन की रचना मानी जाती है कनुप्रिया? ज्योति जी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तावन में विकल्प नंबर दो यानी कि धर्मवीर भारती की एक रचना है कनुप्रिया, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसिद्ध रचना पूछी जाती है ये, तो धर्मवीर भारती आप सभी का सही आंसर होगा। महामानव, महामानव एक रचना मानी जाती है किनकी? ठाकुर प्रसाद सिंह या फिर मोहनलाल महतो वियोगी प्रसाद या पंत। एक सौ अंठावन में आपको चयन करना है, एक सौ अंठावन का सही आंसर। लाइक करते जाइएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और एक सौ अंठावन में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक सही आंसर है, यानी कि <coughs> ठाकुर प्रसाद सिंह। ठाकुर प्रसाद सिंह की रचना मानी जाती है, बिल्कुल सही, ठाकुर प्रसाद सिंह विकल्प नंबर ए वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर है। महामानव रचना मानी जाती है ठाकुर प्रसाद सिंह की। द्रौपदी बताना ये किसकी रचना मानी जाती है? शंभुनाथ सिंह की रचना है, नरेंद्र शर्मा की रचना है, अज्ञेय की रचना है या फिर यहाँ पर राम विलास शर्मा की रचना है। एक सौ उनसठ में आप सभी लोग चयन कीजिएगा, क्या होगा एक सौ उनसठ का सही आंसर। तो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और एक सौ उनसठ में आप सभी लोग चयन कीजिएगा किन की रचना मानी जाती है द्रौपदी, और विकल्प नंबर बी होगा सही आंसर, नरेंद्र शर्मा यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो यहाँ पर जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर बी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर साठ आपसे पूछा गया है, उत्तर जय, उत्तर जय किन की रचना मानी जाती है? रामदरस मिश्र, कुंवर नारायण, डॉक्टर विनय या नरेंद्र शर्मा। एक सौ सत्तर, एक सौ साठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और एक सौ साठ में आप सभी का सही आंसर आ रहा है, उत्तर जय रचना किनकी मानी जाती है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा?
तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर 160 में चार आपका सही आंसर होगा। उत्तर जय जो है नरेंद्र शर्मा की ये भी रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर डी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आत्मजयी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? आत्मजयी के बताना है नरे, नरेश मेहता है, शंभुनाथ सिंह है, कुंवर नारायण है, अज्ञेय माने जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 161 पूछा गया है। 161 में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? तो 161 में आप सभी का आत्मजय कुंवर नारायण आपका सही आंसर है। कुंवर नारायण जिन्होंने भी चयन किया है 161 में विकल्प नंबर तीन उनका सही आंसर होगा। संशय की एक रात के रचनाकार बताना है, ये तीन विकल्प दिए गए हैं एक सौ बासठ में, इनमें से आपको चयन करना है, बताइए। तो आप सभी का क्या होगा सही आंसर? तो बिल्कुल सही आंसर आ रहा है आप सभी का। संशय की एक रात नरेश मेहता माने जाते हैं। नरेश मेहता आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है नरेश मेहता, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। तिरसठवां क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, एक और पुरुष, एक और पुरुष ये रचना किनकी मानी जाती है? नरेश मेहता की या फिर यहाँ पर डॉक्टर विनय अज्ञेय और नरेंद्र शर्मा। एक सौ तिरसठ में आपको चयन करना है, बताइए। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है एक और पुरुष बताना है ये रचना किनकी मानी जाती है। एक सौ तिरसठ में आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी यानी कि डॉक्टर विनय जो हैं उन्हीं की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है उन्मुक्त बताना है एक सौ चौसठ में उन्मुक्त के रचनाकार कौन माने जाते हैं, बताइए। क्या होगा सही आंसर? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है यहाँ पर तो उन्मुक्त बताना एक सौ चौसठ में आपका चार सही आंसर है। सिया रामशरण गुप्त आपका सही आंसर होगा। सिया रामशरण गुप्त सही आंसर है। आर्यावर्त के रचनाकार बताना है, बताइए क्या होगा सही आंसर। आर्यावर्त के रचनाकार बताना है, सभी लोग चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। धर्मवीर यहाँ पर दिनकर हैं या फिर मोहनलाल महतो, राही मासूम रजा। एक सौ पैंसठ ये यहाँ पर गलत विकल्प आ गया है, स्नेही हो, इस प्रकार बताइए यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। आर्यावर्त के रचनाकार कौन माने जाते हैं एक सौ पैंसठ में, तो आप सभी का एक सौ पैंसठ में सही आंसर है तीन, यानी कि मोहनलाल महतो आपका सही आंसर होगा। मोहनलाल महतो आपका सही आंसर है। देवी शंकर शर्मा जी बिल्कुल बता देंगे अभी जो है, देवी शंकर जी आपके लिए जो है इस क्वेश्चन का आंसर बता देंगे, जो है अगली क्लास जो है कल की क्लास में आपके लिए बता देंगे। थोड़ी सा डाउट लग रहा है लेकिन आपके लिए जो है कल पक्का करके जो है बता देंगे। तो यहाँ पर आर्यावर्त जो है आपका सही आंसर होगा। वैसे तो हाँ वेदों में मिलता है लेकिन और कंफर्म करके जो है कल बता देंगे। आर्यावर्त जो है यहाँ पर सही आंसर है सी वाला विकल्प, यानी कि मोहनलाल महतो जो है आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर जो यहाँ पर आपका दिया गया है तीन, वह आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। कहीं कहीं पर जो है संस्कृत शब्द का प्रयोग जो है वाल्मीकि रामायण में सर्वप्रथम देखने को मिलता है। ये भी जो है इस प्रकार भी कहीं कहीं मिलता है कि संस्कृत शब्द का जो प्रयोग हुआ है वह सबसे पहले वाल्मीकि रामायण में भी हुआ है। ऐसा क्वेश्चन पूछा जो है बनता है। तो वाल्मीकि रामायण भी कई जगह पढ़ा है। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोगों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से रोज जुड़ना है और रोज लाइक शेयर अवश्य कर लेना है जिन्होंने अभी तक लाइक शेयर नहीं किया है। और सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी और संजू जी और रोहिणी जी, प्रियंका जी, लवली जी, निशा जी, मंजू जी, रीमा जी, अर्चना जी, रेणु पंडित जी, दिनेश जी, सोनू सोनू जी, लता जी और अंश जी, सुनैना जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कल अपनी क्लास जो है, कल जो अपनी क्लास है।
वह शा, शाम वाली क्लास होगी। शाम वाली क्लास से सभी के लिए जुड़ना है, सभी लोग जुड़िएगा। शाम आपको साढ़े सात बजे और अगली जो एक दस बजे वाली ये अपनी क्लासें चलती हैं। पिंकी जी, सोनू जी, मंजू जी, अर्चना जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर रोज सिंह जी, लवली जी, दीपमाला जी और सभी के लिए इसी तरह से जुड़े रहना है। तनु जी, संध्या जी, पिंकी जी और लाइक शेयर अवश्य कर लेना है। संजू जी, साधना जी, उर्मिला जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तनु जी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अनिल जी और उर्मिला देवी जी, तनु जी, आनंद जी, अनय जी, तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए शुभरात्रि और।